ये वही इंसान है जो अपनी हिम्मत और होसलों से समंदर भी पार कर सकता है और ये वही इंसान है जो भावुक हो जाए तो दोबुन्द आसुओं में भी डूप जाता है अंतर्मन में चले संघर्ष और फिर भी मुस्कुराता हुआ चेहरा यही जीवन का स्रेष्ट अभिने है हर बात पे छलकने लगे आसुओं तो समझ जाना कि मजबुत बने की जिद में कोई टूट रहा है दीरे दीरे एक परवाही बताती है कि खयाल कितना है वरना कोई तराजू नहीं होता रिष्टे में राधा के प्रेम का यही इनाम है काना से पहले लोग लेते राधा का नाम है लोग आपकी कदर तभी करेंगे जब आप उनको उन्हीं की तरह अंदेखा करना सीख जाएंगे कुछ रिष्टे बनाए नहीं जाते वो बिना बनाए ही दिल के पास आकर थम जाते है इश्क की कोई उम्र नहीं होती यह जब भी होता है बेहिसाब होता है चाहे कितनी भी हो दूरी पर दिल के पास ही होता है मिलने की कोई उमीद नहीं होती फिर भी मिलने का इंतजार होता है याद उसे करो जो अच्छा लगे प्यार उसे करो जो सच्चा लगे साथ उसी का दो जो इरादों का पक्का लगे ताकि जीवन भर निभा सके और दिल उसे दो जो सुरत से नहीं दिल से सच्चा लगे जिन्दगी जब आती है रुलाने पे तो अपने भी पास नहीं आते भुलाने पे किताबों की एहमियत अपनी जगह है सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते है दिल के रिष्टे तो किस्मत से मिलते है वरना मुलाकाते तो हजारों से होती है उडने में बुराई नहीं है हर कोई उड सकता है पर उतना ही जहां से जमिन साप दिखाई देती हो कुछ लोग किस्मत की तरह होते है जो दुआ से मिलते है और कुछ लोग दुआ की तरह होते है जो किस्मत बदल देते है पहले हम होशियार थे इसलिए दुनिया बदलने चले थे आज हम समझदार है इसलिए खुद को बदल रहे है हमारी सफलता में मिठाए मांगने वाले लोग तकलिप में नजर तक नहीं आते जो बिन कहें सुन ले वो दिल के बहुत करिब होते हैं ऐसे नाजो के हिसास बड़े भाग्य से मिलते हैं सुन्दर्ता हो नहो सादगी होनी चाहिए रिष्टे हो नहो भावनाय होनी चाहिए सब उल्जे है अपनी ही उल्जनों में यहां पर सुल्जाने की कोशिश हमेशा होनी चाहिए तुम्हारी किस्मत का तुमसे कोई नहीं छिन सकता अगर भरोसा है उस परमात्मा पर तो सब कुछ देगाओ वक्त आने पर हर चीद जैसी चाहो वैसी नहीं होती इसलिए सुक नहीं समाधान खोजो जिन्दगी खुशी खुशी बितेगी उनके करज़दार रहिए जो आपके लिए खुद का वक्त नहीं देखते और उनके वफादार रहिए जो आपके लिए वक्त निकालते है कुछ भी अचानक से नहीं मिलता सुरज भी धीरे-धीरे से निकलता है धीरे-धीरे उपर उड़ता है धेरिय और तपस्चा जिसमें होती है वही अपनी जिन्दगी को रोशन कर सकता है और वही संसार को प्रकाशित कर सकता है अपने जुबान की ताकत को कभी अपने माता पिता पर मत आजमाओ जिन्होंने आपको बोलना सिखाया मा ये कैसी ब्यांक है जहां आप अपनी भावनाए और दुख जमा कर सकते हो कितना भी लिखू उसके लिए कम ही है